नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक शर्मा RBS Classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर यूट्यूब के चैनल पर आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं। जैसा कि आप लोगों ने पिछले पिछले वीडियो मेरा देखा होगा तो मैंने आपको रैंकिंग के कुछ क्वेश्चन करवाए थे, जिसमें आपको उम्मीद है कि सबको समझ में आया होगा। तो चलिए उसी की कड़ी में हम लोग आगे बढ़ते हैं और नए टॉपिक के साथ शुरुआत करते हैं हम लोग। जैसा कि आप लोगों ने देखा होगा कि बंदर के चढ़ने उतरने वाले क्वेश्चन आ जाते हैं, मुर्गी के सिर पैर गिनने वाले क्वेश्चन आ जाते हैं, पार्टी में दस लोग इकट्ठा हुए हैं, सभी एक दूसरे से हाथ मिलाते हैं, वो क्वेश्चन आते हैं, या एक दूसरे को तोहफा प्रदान करते हैं, गिफ्ट प्रदान करते हैं, इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। तो वन बाय वन करके हम लोग क्वेश्चन को लेंगे और उसी पे कड़ी के आगे हम लोग बढ़ेंगे। नेक्स्ट वीडियो में भी और आपको पढ़ाया जाएगा। फिलहाल आज की क्लास में mathematical reasoning का क्वेश्चन है। रियलिटी में पार्ट तो मैथ का है, लेकिन रीजनिंग पूछा जाता है, तो mathematical reasoning का है। और आप सबसे आग्रह है कि रीजनिंग की कितनी बड़ी भूमिका है सबको पता है, बार बार बताने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन आप लोगों से हम आग्रह करेंगे कि चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें, ठीक है। तो चलिए हम लोग अपने सेशन को स्टार्ट करते हैं, क्वेश्चन को लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एक आपके सामने ये रहा बोर्ड पर। क्वेश्चन नंबर एक में बोला गया, एक मैदान में कुछ मुर्गी और कुछ बकरी हैं, कुल सिरों की संख्या 48 और कुल पैरों की संख्या 140 है। बताएं कि उस मैदान में कितनी मुर्गी और कितनी बकरी हैं। अब आपको पता होगा कि मुर्गी और बकरी वाले क्वेश्चन जब आते हैं तो बड़ा उलझा देते हैं, लगता है कैसे सॉल्व करेंगे। क्यों? क्योंकि बकरी के चार पैर होते हैं, मुर्गी के दो पैर होते हैं, इसमें बच्चे उलझ जाते हैं। तो बिल्कुल भी बेटा उलझने की जरूरत नहीं है, बहुत ही आसान तरीके से पहले शॉर्ट ट्रिक, उसके बाद उसका हम बेसिक कॉन्सेप्ट आपको बताएंगे, तो बिल्कुल भी आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को। तो क्वेश्चन को स्टार्ट करें, बोला गया एक मैदान में कुछ मुर्गी और कुछ बकरी हैं, जहां कुल सिरों की संख्या 48 और कुल पैरों की संख्या कितनी है 140। फटाफट सॉल्व कर लीजिए। <clears throat> तो सिरों की संख्या कितनी है 48 और पैरों की संख्या 140, तो ये हो गया 140 बटे दो माइनस अड़तालीस। फट से आप वैल्यू रख दो, आंसर आ जाएगा। तो 140 को दो से भाग देंगे, दो एक नम दो, सत्तर दूना एक सौ चालीस, और सत्तर में अड़तालीस घटा देंगे तो हमारे पास क्या बचेगा बाईस, और बाईस क्या हो गई बकरी। अब अगर बाईस बकरी हो गई टोटल किसमें से अड़तालीस में, तो बाईस बकरी हो गई अड़तालीस में, कुल जानवरों की संख्या अड़तालीस है जिसमें बाईस बकरी हैं, तो बाईस घटा देंगे तो हमारे पास बचे कितना छब्बीस, और ये छब्बीस क्या हो जाएंगी मुर्गी। ट्रिक के तरीके से हमने बताया आपको, इसका बेसिक कॉन्सेप्ट भी लेके चलेंगे हम लोग। एक एक सौ चालीस बटे दो माइनस अड़तालीस। अब ये एक सौ चालीस बटे दो और माइनस अड़तालीस था क्या, इसके बारे में समझते हैं, ठीक है। अब इसके बारे में जो समझेंगे आप तो क्वेश्चन में था क्या, आप इसके बेसिक तरीका समझें। ये जो तरीका हमने लगाया ये कॉन्सेप्ट था आपका चार पैर वाले जानवर चार पैर वाले जानवर बराबर पैरों की संख्या बटे दो माइनस सिरों की संख्या। यही तरीका हमने रखा जो आपका फट से आंसर आ गया। तो हमने किया क्या था उसी को आप बेसिक तरीके से पूरा बता रहे हैं, पूरा स्टेप बाय स्टेप बता रहे हैं। तो चार पैर वाले जानवर बराबर पैरों की संख्या बटे दो माइनस सिरों की संख्या। अब अगर पैरों की संख्या की बात करें तो पैरों की संख्या है आपकी 140 और पैर, सिरों की संख्या है 48, जिसमें हमने ये निकाला किसको है, चार पैर वाले। अब आपको पता है कि इसमें है कौन कौन, कितने प्रकार के जानवर हैं, तो जानवर दो प्रकार के हैं, मुर्गी और बकरी। जिसमें अगर आप ध्यान दें तो मुर्गी है और बकरी है। अब आपको पता है कि जो मुर्गी होगी, मुर्गी के होते हैं दो पैर और बकरी के होते हैं चार पैर, ठीक है। तो इन दोनों में चार पैर वाला कौन है, तो चार पैर वाला जानवर कौन है आपका, बकरी। तो जो हमने क्वेश्चन सॉल्व किया था वो पहले किसकी संख्या आएगी, बकरी की। तो बकरी बराबर पैरों की संख्या बटे दो, पैर कितने हैं 140 बटे दो माइनस सिरों की संख्या, और सिरों की संख्या कितनी है 48। फट इस पर आप वैल्यू रखेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा दो एक अन्नम दो, सत्तर दूना एक सौ चालीस, और सत्तर में अड़तालीस अगर माइनस कर देंगे तो हमारे पास बचेगा कितना, 22। ये क्या आ गई, बकरी की संख्या। अब आपको पता है कि आज के कलयुग के ज़माने में चाहे मुर्गी हो, चाहे बकरी हो, चाहे कोई इंसान हो या पशु पक्षी हो, सिर एक ही होंगे। तो कहने का मतलब ये था कि अगर 48 सिर हैं, इसका मतलब जानवर भी 48 होंगे। तो कुल जानवरों की संख्या आपको पहले से पता है कि 48 है, जिसमें 22 क्या हो गई, बकरी। अब अगर 22 बकरी निकल गई तो बचे कितने, 26। अब जो 26 बचा ये क्या हो जाएगा, मुर्गी। कहने का मतलब दो पैर वाला जानवर। तो आंसर क्या होगा, 22 बकरी होंगी और 26 मुर्गी होंगी। ये रहा आपका आंसर। अब इसी को अगर पूरा बेसिक तरीके से चलें, ये तो मैंने फार्मूले पर रखकर आंसर बता दिया आपको। इसी को अगर पूरा बेसिक तरीका कॉन्सेप्ट रखा जाए, तो जब बेसिक तरीके से पूरा कॉन्सेप्ट रखेंगे तो इसमें फिर आपको पूरा का पूरा सॉल्व करना पड़ेगा। वो कैसे करना पड़ेगा, अब ध्यान समझे, इक्वेशन बनाकर सॉल्व करना पड़ेगा। ये तो शॉर्ट मेथड था, डायरेक्ट बता दिया आपने, सॉल्व कर लिया। लेकिन जब बेसिक तरीके से चलेंगे तो पूरा का पूरा हमें इक्वेशन बनाना पड़ेगा, और वो इक्वेशन क्या होगा आपके सामने रखते हैं।
अब क्वेश्चन ये है कि मुर्गी को मान लेते हैं x और बकरी को मान लेते हैं y। मुर्गी को हमने मान लिया x, बकरी को मान लिया y। अब अगर सॉल्व करें तो सिरों की संख्या और पैरों की संख्या को जब निकालेंगे हम लोग, तो जैसे अगर सिरों की संख्या की बात करें तो चाहे मुर्गी हो चाहे बकरी हो, दोनों के एक ही सिर होंगे। तो इसका मतलब दोनों को सिरों को मिला दिया जाए, टोटल कितने सिर हैं? अड़तालीस। इसका मतलब ये है कि x plus Y बराबर फोर्टी एट, ये क्या बना समीकरण नंबर एक। दूसरा, अगर आप पैर की बात करें तो पैर में अगर बात करें तो मुर्गी को माना है हमने x, बकरी को माना है हमने y, तो मुर्गी के होते हैं दो पैर, तो यहाँ पर क्या मानेंगे टू एक्स, और बकरी के होते हैं चार पैर, तो क्या लिखेंगे प्लस फोर वाई बराबर कुल पैरों की संख्या कितनी है एक सौ चालीस। ये क्या बना समीकरण नंबर आपका दो। अब काटने के लिए सिंबल को चेंज करेंगे, दो से मल्टीप्लाई करेंगे, तो आपने बचपन पढ़ा होगा समीकरण नंबर एक में दो से गुणा करने पर, तो मैं यहाँ पर डायरेक्ट लिख दे रहा हूँ समीकरण नंबर एक में दो से गुणा करने पर क्या होगा, आप सभी को पता होगा। चलिए सॉल्व करते हैं। तो दो से गुणा x में करेंगे तो ये हो जाएगा टू एक्स प्लस दो से गुणा y में करेंगे तो ये हो जाएगा टू वाई बराबर दो से गुणा अड़तालीस में करेंगे तो ये हो जाएगा नाइन्टी सिक्स। ये बना आपका समीकरण नंबर तीन। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व किया जाए, सिंबल चेंज करेंगे, minus minus minus, two x plus में टू एक्स माइनस में, दोनों क्या हो गया कैंसिल। अब इसके आगे बढ़ेंगे हम लोग तो चार वाई में दो वाई निकल जाएगा, तो बचे कितना आपके पास दो वाई बराबर एक सौ चालीस में अगर हम नाइन्टी सिक्स माइनस कर देंगे तो हमारे पास बचेगा फोर्टी फोर। तो two y equal to forty four, तो y equal to forty four by two. ये आप सॉल्व कर लीजिए, टू वन जा टू, ट्वेंटी टू बाई, ये है आपका आंसर। फटाफट आप लोग सॉल्व कर लीजिए। तो बकरी की संख्या कितनी आ गई बाईस। बकरी मतलब y का मान निकाला हमने, और y क्या माना था हमने बकरी, इसका मतलब बकरी कितनी होंगी बाईस। अब आप सभी को पता है कि जितने सिर होंगे उतने ही जानवर होंगे, तो सिरों की संख्या अड़तालीस थी, इसका मतलब जानवरों की संख्या अड़तालीस थी, जिसमें बाईस बकरी निकल गई, तो अड़तालीस में अगर आप बाईस घटा दोगे तो आपके पास बचेगा छब्बीस, और ये छब्बीस क्या हो जाएंगी मुर्गी। फटाफट आप लोग सॉल्व कर लीजिए, फिर हम लोग अगले क्वेश्चन पे चलते हैं।
चलिए क्वेश्चन नंबर दो पर लेते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर बोला गया, एक पार्क में कुछ घोड़े और कुछ कबूतर हैं, जहां कुल सिरों की संख्या 63 और कुल पैरों की संख्या 190 है। बताएं उस पार्क में कितने घोड़े और कितने कबूतर हैं। फटाफट आप लोग सॉल्व करिए। तो सॉल्व करने का तरीका बस वही जैसे अभी हमने आपको बताया कि आप फार्मूले वैल्यू रख लें, पूरा मेथड लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो फार्मूला क्या है, चार पैर वाले जानवर बराबर पैरों की संख्या बटे दो। अभी लिखा था हमने, पैरों की संख्या बटे दो माइनस सिरों की संख्या। फार्मूला मैं फिर से लिख दे रहा हूं। अब घोड़ा और कबूतर दो प्रकार के जानवर हैं, जिसमें चार पैर वाला कौन होगा, तो घोड़ा। तो यहाँ पर हम लोग जो सॉल्व करने चल रहे हैं किसकी संख्या आएगी, घोड़े की। तो घोड़ा बराबर पैरों की संख्या बटे दो, तो पैर टोटल कितने हैं, तो पैरों की संख्या कितनी है 190, 190 बाई टू माइनस सिरों की संख्या कितनी है, तो सिरों की संख्या कितनी है आपकी 63। अब 190 को आप 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा 95। <clears throat> जैसे सॉल्व कर लें, टू वन जा टू, टू नाइन जा एटीन, दो नवा अट्ठारह, नौ गया बचा एक और दो पंजे दस, तो कितना आ गया 95। इसका मतलब 95 माइनस सिक्सटी थ्री। अब पंचानवे में तिरसठ घटा देंगे तो पाँच में तीन गया दो, नौ में छः गया तीन, क्या आ गया बत्तीस। अब ये बत्तीस क्या है आपके, बत्तीस क्या है आपके घोड़े। इसका मतलब घोड़े की संख्या कितनी आ गई 32। अब आपको पता है कि जितने सिर होंगे उतने ही प्रकार के जानवर होंगे, तो जितने सिर होंगे उतने ही जानवर होंगे। इसका मतलब कुल जानवरों की संख्या कितनी हो गई तिरसठ। अब 63 में 32 क्या है, 32 हो गए क्या घोड़े। तो 32 अगर हम घटा दें 63 में तो बचेगा हमारे पास कितना 31। और ये जो 31 होगा वो क्या हो जाएंगे कबूतर। सॉल्व कर लीजिए आप लोग फटाफट, फट से सॉल्व कर लीजिए।
उम्मीद है आप सभी को समझ में आ गया होगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर तीन पर। अब क्वेश्चन नंबर तीन की बात करें, बोला गया कितने समय में एक बंदर 90 मीटर 90 फीट ऊंचे पेड़ के शीर्ष को छू लेगा यदि वह एक सेकंड में छह फीट उछलता है और तुरंत चार फीट फिसलकर नीचे आ जाता है या चार फीट नीचे गिर जाता है। तो क्वेश्चन फटाफट आप लोग सॉल्व कर लीजिए। अब आपको करना क्या है, खंबे की लंबाई कितनी है, तो खंबे की लंबाई बोला गया या पेड़ की लंबाई कुछ भी बोल दिया जाए, मैक्सिमम क्वेश्चन में देखेंगे पेड़ का शब्द का ना प्रयोग करके खंबे का प्रयोग करता है। तो यहाँ पर पेड़ की लंबाई या खंबे की लंबाई कितनी है, 90। अब खंबे की लंबाई 90 है, इस 90 में हम माइनस कर देंगे क्या, जितना बंदर एक बार में छलांग लगाता है। तो बंदर एक बार चढ़ता कितना है, 90 फीट तो ऊंचा है पेड़, जिसमें बंदर एक बार में छलांग कितना लगाता है, 6 फीट की। तो 90 में हम क्या कर दें, 6 माइनस कर दें बटे, अब ये क्या करना है, वास्तविक चढ़ाई। वास्तविक चढ़ाई की बात करें तो रियलिटी में बंदर 6 फीट तो जा रहा है लेकिन 4 फीट फिसल कर नीचे आ जा रहा है। तो 6 फीट मान लीजिए कि ऊपर गया और 4 फीट नीचे आ गया तो बचा कितना, 2। तो वास्तविक में या वास्तविक चढ़ाई की बात करें, वास्तव में चढ़ कितना रहा है, 2, तो बटे दो प्लस वन, इस फार्मूले पे आप रख दीजिए, आंसर आ जाएगा। फार्मूला मैं बगल में लिख भी दूंगा, पहले आप सॉल्व कर लें। तो 90 में हम 6 माइनस कर देंगे तो हमारे पास बचे कितना, 84। अब 84 को जब 2 से डिवाइड करेंगे तो 84 को जब आप 2 से डिवाइड करेंगे तो हो जाएगा 42 और लास्ट में प्लस वन जोड़ेंगे तो हमारे पास कितना हो जाएगा 43। तिरालीस सेकंड में वह बंदर 90 मीटर ऊंचे खंभे पर या 90 फीट ऊंचे पेड़ पर चढ़ जाएगा। समझ में कम आया होगा, फिर से समझे। 90 में 6 माइनस कर देंगे हो जाएगा 84 बाई टू प्लस वन, टू वन जा टू, फोर्टी टू जा एट्टी फोर। अब 42 में प्लस वन कर दें कितना हो जाएगा 43, जो कि मैंने यहाँ पे डायरेक्ट कर रखा था। इसका फार्मूला क्या था आप सबको मैंने डिस्कस किया है, आपके सामने मैं बोर्ड पर लिख भी दे रहा हूँ, ठीक है। चलिए फार्मूला क्या था इसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो फार्मूला ये था कि खंभे की या पेड़ की लंबाई, कुल लंबाई, चाहे वो खंभा हो चाहे वो पेड़ हो, कुल लंबाई माइनस <clears throat> बंदर के कैपेसिटी या बंदर के छलांग लगाने की क्षमता। तो बंदर के छलांग लगाने की क्षमता कितनी है, 6। तो क्या लिख सकते हैं, बंदर की उछाल या बंदर के छलांग लगाने की क्षमता, यहां लिख सकते हैं बंदर की उछाल बटे वास्तविक चढ़ाई। वास्तविक चढ़ाई मतलब जितना ऊपर गया हो और जितना नीचे आया हो, तो जितना ऊपर गया था उसमें जितना नीचे आया है उसको आप माइनस कर दो। जैसा कि यहाँ किया हमने, छः ऊपर गया, चार वापस आ गया, तो बचा कितना, दो। तो रियलिटी में एक बार वह दो ही चढ़ पा रहा है। तो वही हमने क्या किया, वास्तविक चढ़ाई, और लास्ट में क्या कर देंगे, प्लस वन, क्योंकि वह बंदर लास्ट बार जब छलांग मारेगा फिसल कर नीचे नहीं आएगा। इसलिए आप इस क्वेश्चन को इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हैं। क्लियर है? चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर चार में बोला गया, एक बंदर 80 फीट ऊंचे खंभे पर चढ़ने का प्रयास कर रहा है। वह एक मिनट में आठ फीट चढ़ता है, लेकिन फिसलकर छह फीट नीचे आ जाता है। खंभे पर चढ़ने में या खंभे के शीर्ष पर पहुंचने में उसे कितना वक्त लगेगा, कितना समय लगेगा, क्वेश्चन आपसे ये पूछा जा रहा है। तो चलिए आप लोग फटाफट सॉल्व करिए, इसके बाद हम आपको बताते हैं। दो सेकंड दस सेकंड का समय लीजिए और आप सॉल्व करिए। तो पिछले वाले क्वेश्चन में ही अभी हमने आपको फार्मूला बताया। इस टाइप के क्वेश्चन को जब सॉल्व करना हो, इसका चाहेंगे तो मैं बेसिक तरीका भी बता दूंगा। यहाँ पर बोला क्या गया, खंबे की ऊंचाई, कुल ऊंचाई कितनी है, अस्सी फीट है। तो पहले हम क्या लिखेंगे, अस्सी माइनस बंदर की उछाल कितनी है, एक बार में उसके उछलने की कैपेसिटी कितनी है, क्षमता कितनी है। तो बंदर एक मिनट में कितना चढ़ता है, आठ फीट। तो अस्सी में हम क्या कर देंगे, आठ माइनस बटे वह नीचे आ जाता है कितना, छः। तो आठ अगर ऊपर जाकर छः नीचे आ जा रहा है तो आठ माइनस छः हो जाएगा, बचे कितना, दो। तो रियलिटी में वह बंदर कितना चढ़ पा रहा है, केवल दो ही चढ़ पा रहा है, बटे दो। और लास्ट में क्या करेंगे, प्लस वन करेंगे। तो यहाँ पर हम लोग माइनस कर देंगे, इक्वल टू अगर यहाँ पर लेके चले तो अस्सी में अगर आठ घटा देंगे तो हमारे पास बचेगा seventy two by two plus one. अब इसको आप काटेंगे तो दो एक अन्नम दो, छत्तीस दूना बहत्तर। जब इसको आप जोड़ेंगे तो छत्तीस प्लस वन कितना हो जाएगा, थर्टी सेवन। ये रहा आपका आंसर। इसका मतलब सैंतीस मिनट में वह बंदर खंबे के शीर्ष पर चढ़ जाएगा। इसको आप लोग सॉल्व कर लीजिए, उम्मीद है कि आप सभी को समझ में भी आ गया होगा। ठीक है, लिख लीजिए आप लोग इसको। <clears throat> अब इसका बेसिक कॉन्सेप्ट क्या था, इसका बेसिक कॉन्सेप्ट भी आप समझ लें। नहीं कहेंगे सर आप तो शॉर्टकट बताते चले गए, समझ में नहीं आया बेसिक कॉन्सेप्ट क्या था। इसके बेसिक कॉन्सेप्ट के बारे में बात करते हैं।
अब इसका बेसिक कॉन्सेप्ट ये है, जैसे मान लीजिए कोई खंबा है तो ये हमने पोल बना दिया और खंबे की लंबाई कितनी है, बोल दिया गया 80 फीट की है। 80 फीट का खंबा है, बोला गया कि वह बंदर एक बार में या एक मिनट में कितना चढ़ता है, आठ। मान लीजिए एक मिनट में वो छलांग मारा और कितना पहुंच गया, आठ फीट पहुंच गया। लेकिन तुरंत ही फिर से कहाँ आ जा रहा है, नीचे आ जा रहा है, कितना, छह फीट फिसल जा रहा है। तो आठ ऊपर गया था और छह वापस आ जाएगा तो रियलिटी में बचेगा कितना, दो। इसका मतलब यह है कि वह बंदर एक मिनट में कितने फीट चढ़ रहा है, दो फीट। अब अगर वह बंदर एक मिनट में दो फीट चढ़ रहा है तो आपके दिमाग में चल रहा होगा कि एक मिनट में दो फीट चढ़ रहा है तो एक मिनट में दो फीट चढ़ रहा है तो चालीस मिनट में चालीस दूना अस्सी फीट चढ़ जाएगा। लेकिन भैया ये गलत है, ये नहीं होगा। क्यों? इसीलिए मैंने आपको पोल बनाया है, यहाँ पर पोल बनाकर समझाने की कोशिश कर रहे हैं। ये कॉन्सेप्ट कभी मत लगाइएगा, नहीं तो आंसर गलत हो जाएगा। क्यों गलत हो जाएगा उसके बारे में समझते हैं। अब अब जैसे मान लीजिए खंबे की लंबाई कितनी, अस्सी फीट। इस अस्सी में हमेशा उस नंबर को आप माइनस कर दो जितना बंदर एक बार में छलांग लगाता हो। तो बंदर के छलांग लगाने की क्षमता कितनी है, आपको पहले से दिया हुआ है आठ फीट। तो इस अस्सी में हम कितना माइनस कर देंगे, आठ। तो रियलिटी में हमारे पास बचे कितना, सेवेंटी टू। तो टोटल अस्सी फीट का खंबा था जिसमें हमने क्या कर दिया, आठ माइनस कर दिया। अब ये आठ हमने माइनस क्यों किया है, तो आठ हमने इसलिए माइनस किया है क्योंकि वह बंदर जब लास्ट बार की छलांग मारेगा तो सीधा शीर्ष पर पहुंच जाएगा, टॉप पर पहुंच जाएगा, और जब टॉप पर पहुंच जाएगा तो फिसल कर नीचे नहीं आएगा। इसलिए जैसे वह दो मिनट में चढ़ा, एक मिनट में दो गया, फिर दो में चार जाएगा, इसी प्रकार चलते चलते वह बंदर बहत्तर फीट जाएगा और बहत्तर तक जाने तक जब तक बहत्तर नहीं पहुंचा है तब तक चढ़ेगा, फिसलेगा, चढ़ेगा, फिसलेगा, चढ़ेगा, फिसलेगा। लेकिन जैसे ही वह बहत्तर पहुंच गया, बहत्तर पहुंचने के बाद जब वह आठ फीट की छलांग मारेगा तो बहत्तर और आठ अस्सी सीधा कहाँ पहुंच जाएगा, शीर्ष पर। और जब शीर्ष पर पहुंच जाएगा तो फिसलकर नीचे नहीं आएगा। इसका मतलब इस आठ को चढ़ने में उस बंदर को केवल एक ही मिनट लगेगा। तो इस एक को हमने क्या किया था, लास्ट प्लस वन, जो प्लस वन लास्ट में कर रहे थे ये वही एक है, क्योंकि लास्ट बार की जो छलांग होगी उसमें सीधा ऊपर पहुंच जाएगा। तो हमें निकालना कितने तक का है, केवल बहत्तर तक का। उसके बाद जो भी एक्स वाई जेड आंसर आएगा उसमें हम वन क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। तो एक मिनट में चढ़ता कितना, दो, और जाना कितना है, सेवेंटी टू। तो एक मिनट में जाता है दो फीट, तो छत्तीस मिनट में क्या हो जाएगा, छत्तीस दूना बहत्तर। इसका मतलब वह बंदर छत्तीस मिनट में बहत्तर फीट चढ़ गया होगा।
और उसके बाद जब बहत्तर के बाद आठ फीट की छलांग मारेगा तो सीधा कहाँ पहुँच जाएगा? शीर्ष पर। और जब शीर्ष पर पहुँच जाएगा, फिसल कर नीचे नहीं आएगा, तो इस आठ को चढ़ने में उसको कितना समय लगे? केवल एक मिनट का समय लगेगा। तो वही हमने थर्टी सिक्स में लास्ट में क्या कर दिया? वन प्लस कर दिया, तो थर्टी सिक्स प्लस वन कितना हो जाएगा? थर्टी सेवन। ये रहा आपका आंसर जो कि हमने शॉर्ट मेथड से पहले ही बता दिया था। बेसिक कॉन्सेप्ट इसका ये था। चलिए फटाफट आप लोग सॉल्व कर लीजिए, इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को लेते हैं। <clears throat> चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, पांचवा। एक जन्मदिवस समारोह में 25 मित्र एकत्रित हुए, जहाँ सभी ने एक दूसरे से हाथ मिलाया। उस समारोह में कितनी बार हाथ मिलाया गया? फटाफट सॉल्व कर लीजिए इसको। इसका फार्मूला होता है n into n minus one upon two. अब इसको सॉल्व करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, n into n minus one upon two, जहां पर n क्या है, कुल व्यक्तियों की संख्या, कुल संख्या लिख लें या कुल व्यक्तियों की संख्या लिख लें, क्या स्मॉल एन इक्वल टू क्या है, कुल व्यक्तियों की संख्या। अब इस फॉर्मूले वैल्यू रखेंगे, टोटल मित्र कितने हैं, 25, तो 25 गुणे 25 माइनस एक बटे दो, इसको जब सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, 25 गुणे चौबीस बटे दो, दो एक अन्नम दो, बारह दूना चौबीस और बारह पंजे साठ के जीरो, बारह दूना चौबीस और छः तीस, तो आंसर कितना होगा, थ्री हंड्रेड। ये रहा आपका आंसर। तो हाथ कितनी बार मिलाया गया होगा, तीन सौ बार हाथ मिलाया गया होगा। क्यों, अब ध्यान से समझते हैं। ये तो हमने डायरेक्ट आपको शॉर्ट मेथड बता दिया कि कितने संख्या होगी, n into n minus one, n क्या है, कुल व्यक्तियों की संख्या है, कुल संख्या है, टोटल नंबर ऑफ पर्सन है। इसको सॉल्व कैसे करेंगे, <clears throat> अब इसको हम एक बेसिक तरीका बताते हैं इसका, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि 25 लोग हैं, लेकिन 25 का एग्जाम्पल ना लेकर हम पहले केवल 4 से 5 लोगों का एग्जाम्पल लेते हैं। तो जब इसको सॉल्व करेंगे, जैसे अभी यहाँ क्वेश्चन में बोला गया है 25 पर्सन है, तो 25 नहीं, अभी हम केवल 5 पर्सन का एग्जाम्पल लेते हैं। इसी पे हम फार्मूला बनाए हैं, इसी पे आप आगे सेट कर दीजिएगा, आंसर आ जाएगा। कैसे, अब समझें। जैसे मान ले 5 व्यक्ति हों, एक का नाम ए हो गया, दूसरे का नाम बी हो गया, तीसरे का नाम सी, चौथे का नाम डी और पांचवें का नाम ई। अब अगर इसको सॉल्व किया जाए तो जब इसको सॉल्व करेंगे हम लोग, मान लीजिए 5 लोग हैं, एक पार्टी में 5 ही लोग आए और वह पांचों एक दूसरे से हाथ मिलाना शुरू करते हैं। तो जब एक दूसरे से हाथ मिलाना शुरू करेंगे, मान लीजिए ए ने मिलाना शुरू किया, तो ए ने मिलाया बी से, सी से, डी से और ई से। तो ए ने कितनी बार हाथ मिलाया, 4 बार।
अब मिलाना शुरू करे कौन? बी। तो बी मिलाएगा सी से, डी से, ई से। तो कितनी बार मिलाएगा? तीन बार। अब आपके दिमाग में चल रहा होगा कि ये जो बी है वो ए से हाथ नहीं मिलाएगा क्या? एक दो तीन से मिलाया, चौथे से आपने छोड़ दिया। भैया छोड़ नहीं दिया, वो ऑलरेडी हाथ मिला चुका है। क्यों? मान लीजिए मैं अगर आपसे क्लास में एंट्री किया, आप बैठे हैं, मैं क्लास में एंटर हुआ और आपसे हाथ मिलाया, तो जब मैंने आपसे हाथ मिलाया क्या उस टाइम आप अपना हाथ जेब में डाल खड़े होंगे? नहीं, मैं आपसे हाथ तब मिला पाऊंगा जब आप भी अपना हाथ मेरे साथ बढ़ाएंगे या मेरे हाथ से हाथ मिलाएंगे। इसका मतलब एक ही साथ दोनों लोग निपट गए। कहने का मतलब ए जब बी से हाथ मिला रहा था उसी समय बी ने ए से हाथ मिला लिया था, इसलिए इसको दोबारा मिलाने की जरूरत नहीं है। तो सी कितनी बार मिलाया, के बी कितनी बार मिलाया? केवल तीन बार। अब कौन मिलाना शुरू करेगा? सी। अब ध्यान रखिएगा, ए ने बी से हाथ मिला लिया है, इसका मतलब बी ए से हाथ मिला चुका है। बी ने सी से हाथ मिला लिया, इसका मतलब सी भी इनसे हाथ मिला लिया। तो इनसे कौन कौन हाथ मिलाया है? ए और बी। इसका मतलब सी ए और बी से हाथ मिला चुका है, दोबारा नहीं मिलाएगा। तो यहां पर अब सॉल्व करें तो अब मिलाना शुरू करेगा, सी मिलाएगा डी से और ई से। तो कितनी बार मिलाएगा? केवल दो बार। अब कौन मिलाना शुरू करेगा? डी, और डी मिलाएगा ई से। कितनी बार? केवल एक बार। अब जोड़ दे चार तीन सात दो नौ और एक दस। तो अब आप दिमाग लगा सकते हैं, कुल व्यक्तियों की संख्या थी पांच और एक व्यक्ति के होते हैं दो हाथ, तो पांच दूना दस। ये बिल्कुल मत करिएगा, गलत हो जाएगा। इसका फार्मूला वही मैंने रखा था, n into n minus one upon two. जैसे यहाँ पे रखा हमने, जो फार्मूला आपको बताए हैं, तो एन की वैल्यू हमने कितनी मानी है? पाँच। तो वही क्या रखना था, पाँच गुणे पाँच माइनस एक बटे दो बराबर कितना हो जाएगा, पाँच गुणे चार बटे दो एक अन्नम दो दूना चार पाँच दूना दस। तो आंसर कितना होगा? टेन। बेसिक कॉन्सेप्ट क्या था वो आपके सामने लिखा हुआ है। क्लियर है? फटाफट इसको आप लोग सॉल्व कर लीजिए। उम्मीद है कि आप सभी को समझ में आ रहा होगा। लिख लीजिए, फिर हम लोग अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर छः। अब क्वेश्चन नंबर छः बोला गया कि एक नववर्ष समारोह में चालीस अतिथि एकत्रित हुए, जहां सभी ने एक दूसरे को तोहफा प्रदान किया। तोहफा का मतलब गिफ्ट दिया, उपहार दिया, तोहफा प्रदान किया। उस समारोह में कितने तोहफे प्रदान किए गए, मतलब कितने गिफ्ट बांटे गए, कितने उपहार देने पड़ेंगे। कभी आप इकट्ठा हो, कभी आप कोई पार्टी रखे हो और आपको कैलकुलेशन करना हो कि हमारे यहाँ इतने मेहमान आने वाले हैं, कितने अगर आपको रिटर्न गिफ्ट देना हो तो कितने गिफ्ट की जरूरत पड़ेगी। सेम टाइप का क्वेश्चन आपके सामने लिखा हुआ है। चलिए सॉल्व करते हैं। इस प्रकार के जब क्वेश्चन को सॉल्व करना हो तो अभी अब आपके दिमाग में जैसे हमने एक लिया था क्वेश्चन तो जैसे भी हमने आपको बताया था कि n into n minus one upon two, लेकिन कब, जब हाथ मिलाने वाला क्वेश्चन होगा तब, क्योंकि हाथ मिलाते समय एक साथ दो लोग का काम हो जाता है। लेकिन जब गिफ्ट देना होगा तो जैसे मान लीजिए कि बाल दिवस पर हमने आपको गिफ्ट दिया तो शिक्षक दिवस पर हम भी उम्मीद लगाए बैठेंगे। ऐसा एक एग्जाम्पल के तौर पर बात करें तो कहने का मतलब क्या है कि यहाँ पर एक बार में दो लोग नहीं निपटेंगे, दोनों लोग अलग अलग। अगर हम आपको देंगे तो आपको भी हमें देना पड़ेगा। लेकिन हाथ मिलाने का क्या है कि हमने आपसे हाथ मिलाया, इसका मतलब उसी टाइम पर आपने भी हमसे हाथ मिला लिया। तो इसलिए इसमें हमें फार्मूले क्या रखना है, अब n into n minus one, जो बटे में दो रखते थे वो दो रखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हाथ मिलाने वाले बटे में दो हम लोग इसलिए रखते थे क्योंकि एक साथ दो लोग काम हो जा रहा था, इसलिए दो से भाग दे रहे थे, लेकिन यहाँ दो से भाग देने की जरूरत नहीं है। और स्मॉल एन क्या है, वही कुल व्यक्तियों की संख्या, total number of person. Small N की वैल्यू क्या है, कुल व्यक्तियों की संख्या, कुल संख्या। तो अब आप फार्मूले पर अगर वैल्यू रख लें तो टोटल कितने लोग हैं, चालीस। तो चालीस गुणे चालीस <coughs> माइनस एक। अब इसको आप सॉल्व करेंगे तो चालीस गुणे उनतालीस, फटाफट आप सॉल्व कर लीजिए। <coughs> तो जब चालीस गुणे उनतालीस करेंगे तो आंसर कितना आएगा, पंद्रह सौ साठ। आप मल्टीप्लाई कर सकते हैं, जीरो जीरो यहाँ लिख लिया हमने, चार नवाई छत्तीस के छः, चार तीन बारह और बारह तीन पंद्रह, तो कितना हो जाएगा पंद्रह सौ साठ। इस वैल्यू पर रख लीजिए, फटाफट आप क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। इसके बारे में बेसिक तरीका जैसे हमने आपको लिया था उसी प्रकार यहाँ पर ले लें। मान लीजिए तीन लोग हों, ए बी और सी। ए ने बी को गिफ्ट दिया, फिर सी को दिया, ए ने कितने गिफ्ट बांटे, दो। उसके बाद सी गिफ्ट देना शुरू करेगा बी को और ए को, इसको देना पड़ेगा क्योंकि गिफ्ट ले रहा तो गिफ्ट अभी इसको मिला है, इसने गिफ्ट दिया नहीं है, इसलिए इसको देना पड़ेगा। तो दो गिफ्ट ये देगा, दो गिफ्ट ये देगा, दो गिफ्ट ये देगा, तीनों हुए दो दो देंगे, कितने हो जाएंगे, छः। तो टोटल गिफ्ट कितने होंगे, छः। यहाँ बटे में दो कर नहीं कर सकते हम लोग, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आप सभी को समझ में आ गया होगा। आप इस प्रकार क्वेश्चन को रखिए, इस प्रकार क्वेश्चन आपके एसएससी हो, एसएससी जीडी हो, एमटीएस हो, टेन प्लस टू हो, सीजीएल हो, सीएचएसएल हो, या आपका बैंकिंग का एग्जाम हो, चाहे क्लर्कियल लेवल का हो, प्रोविजनरी ऑफिसर का हो, स्पेशलिस्ट ऑफिसर का हो, कोई भी एग्जाम हो, इस प्रकार के प्रश्न आपके हर एग्जाम में पूछे जाते हैं, चाहे वो UPP का पेपर हो, UPSI का हो, VDO का हो, ठीक है। तो इस टाइप क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आज हमने प्रयास किया है कि mathematical reasoning के कुछ टाइप के क्वेश्चन, पूरा तो नहीं हुआ है लेकिन मैक्सिमम क्वेश्चन को कवर करने की कोशिश किया है और उम्मीद है कि आप सभी को ये चैप्टर समझ में आया होगा। इसलिए आप लोगों से एक बार फिर से आग्रह है कि आप RBS Classes The परीक्षा गुरु की ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर जुड़िए वीडियो को देखिए, कहीं कोई कंफ्यूजन होती है तो आप कमेंट करके बिल्कुल बता सकते हैं। अगर कोई समस्या होती है तो आप कॉन्टैक्ट नंबर पर कॉल करके बात भी कर सकते हैं, अपनी समस्या का समाधान भी कर सकते हैं। इसलिए आप सभी से रिक्वेस्ट है, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। इन्हीं चंद शब्दों के साथ आज का लेक्चर यहीं पर समाप्त होता है। धन्यवाद।